हेलो गाइस, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है NidhiKitchenLifestyle चैनल पे। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके साथ मैजिकल वाटर शेयर कर रही हूँ ना, मैजिकल पानी शेयर कर रही हूँ ना, ये आपके सफ़ेद बालों को बिल्कुल जड़ से रिवर्स कर देगा, काला बना देगा। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको प्री मैच्योर ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम है ना, तब तो इस पानी को आप आज से ही लगाना स्टार्ट कर दो। बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, बालों को लंबा, घना और काला भी बनाता है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बनाना बहुत ही आसान है। पहली बार चैनल पे आए तो प्लीज़ दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले हमें ले लेना है एक आयरन वेसल। अगर नहीं है तो कोई भी पैन आप ले सकते हैं, बट आयरन के अगर वेसल में हम बनाते हैं ना तो बहुत ही अच्छा सा रिजल्ट आता है। हमें यहाँ पे ले लेना है एक गिलास पानी और जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है यहाँ पे लहसुन का छिलका। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं पहले भी बताई हूँ कि लहसुन का छिलका बहुत अच्छा हेल्प करता है हमारे ग्रे हेयर्स को रिवर्स करने में। तो मैं यहाँ पे इस तरह से इसे ले ली हूँ। ये जनरली हम इसे वेस्ट समझ के फेंक देते हैं, बट ये हमारे बालों के लिए वरदान से कम नहीं है। इसे पानी में डाल के हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए कुक करना है। दोस्तों, इसके सारे गुडनेस इस पानी में उतर के आ जाएगा। गाइस, मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप इस पानी को रेगुलर यूज़ करने लगेंगे ना तो आपको और कोई भी डाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप हफ्ते में एक बार भी लगाते हैं ना तो रिज़ल्ट बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मात्र मैं दो इंग्रेडिएंट और ऐड करने वाली हूँ, आपको आगे बताती हूँ, तो वीडियो पे बने रहिएगा। तो दोस्तों देखिए, इस तरह से ये दो मिनट हो गया है और इस पानी में इसके सारे अर्क उतर के आ गए हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इसमें इंग्रेडिएंट ऐड करना। तो जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट मैं ऐड करने वाली हूँ अब, वो है इंडियन गूसबेरी पाउडर, जिसे कि हम बोलते हैं आंवला पाउडर। बहुत अच्छा हेल्प करता है हमारे बालों को काला, घना, मजबूत बनाने में। गाइज, एक बात मैं और आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप रेगुलर आंवला जूस पीते हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है हमारे बालों को काला बना के रखने के लिए। तो गाइस, ये मैं डाल दी हूँ। अब एक और इंग्रेडिएंट मैं ऐड करने वाली हूँ, वो है जटामांसी। आपको मैं पहले भी बताई हूँ कि जटामांसी का रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। ये ऐसा एक जड़ी बूटी है जो कि आपको सफ़ेद बालों को बिल्कुल नेचुरली काला बनाता है। तो एक चम्मच मैं ये भी ले ली हूँ। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी इस लहसुन के पानी में और बिल्कुल एक से दो मिनट के लिए और कुक करूँगी। उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। दोस्तों, बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब आप इतने मेहनत करके इतनी सारी रेमेडी अगर आप अप्लाई करते हैं अपने बालों को काला बनाने के लिए, तो आपको अपने खान पान यानी कि अपने डाइट पे भी पूरा ध्यान रखना है। बहुत ज़्यादा जंक फूड नहीं खाना है, साथ ही साथ आपको हेल्दी फूड लेना है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि आंवला जूस हमेशा आप लें, उससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है। और कोशिश करें कि आप बीट रूट जूस भी लें, साथ ही साथ अपने डाइट में आपको ड्राई फ्रूट्स भी लेना है। ये सब आपके बालों के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। तो गाइस ये देखिए, इस तरह से ये पानी बनकर रेडी हो चुका है और पानी बिल्कुल नॉर्मल हो चुका है। तो अब इसे लगाना कैसे है मैं आपको बता दे रही हूँ। अगर आपके बालों पे तेल लगा हुआ है तो आपको सबसे पहले तो शैम्पू कर लेना है। तो दैट मीन्स कि आपको तेल लगे हुए बाल पे ये अप्लाई नहीं करना है। इसे आपको अच्छी तरह से अप्लाई करना है। नहाने से पहले पूरे जड़ में लगाना है, रूट्स पे, पूरे हेयर रूट्स पे अच्छी तरह से अप्लाई कर लेना है और उसके बाद इसे आधे से एक घंटे के लिए, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप एक घंटे भी दे सकते हैं, नहीं तो एटलीस्ट आधे घंटे के लिए अपने बालों पे लगा के छोड़ दें और केवल और केवल नॉर्मल पानी से इसे वॉश कर लें। दोस्तों रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है। उस दिन आपको केवल तेल लगाना है, नेक्स्ट डे आपको शैम्पू करना है। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दें। Thank you, have a nice day.